नमस्कार दोस्तों, दिशा सालियान मामले में लगातार सरगर्मियाँ बनी हुई है, हंगामा मचा हुआ है। एक तरफ नितेश राणे और नारायण राणे ये कहते हैं कि दिशा सालियान की हत्या हुई है, दिशा सालियान के साथ पहले गैंग रेप हुआ, उसके बाद दिशा सालियान की हत्या हुई है। वहीं दूसरी तरफ अब एक बार फिर से दिशा सालियान के परिवार वालों ने एक नई गुहार लगाई है। मैं आपको बता दूं कि दिशा सालियान जो कि सुशांत सिंह राजपूत की पूर्व मैनेजर थी और सुशांत सिंह राजपूत के साथ उसने काम किया और उसकी सुशांत सिंह राजपूत की मौत से लगभग सात दिन पहले दिशा सालियान की मौत हो जाती है। काफ़ी रहस्यमय भरी बात है और उसी वक्त से ये हंगामा मचा हुआ है। और अब परिवार ने एक चिट्ठी भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को लिखी है और परिवार ने अपनी चिट्ठी में केंद्रीय मंत्री नारायण राणे और उनके बेटे नितेश राणे के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। परिवार का आरोप है कि उनकी बेटी की मौत के ऊपर राजनीति हो रही है। और बता दें आपको कि 28 वर्षीय दिशा सालियान ने 8 जून 2020 को मलाड में एक ऊंची इमारत से कूदकर कथित तौर पे सस्पेक्टेड आत्महत्या कर ली थी। इसके बाद 14 जून को सुशांत सिंह राजपूत बांद्रा स्थित अपने फ्लैट पर मृत पाए गए थे और सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियान ये दोनों का मौत काफ़ी संदेहास्पद है, जिसकी जांच सीबीआई कर रही है। और जबकि नारायण राणे ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह दावा किया कि सालियान के साथ सामूहिक दुष्कर्म करने के बाद उनकी हत्या की गई है, लेकिन दिशा सालियान के माता-पिता इससे इनकार करते हैं और उन्होंने भारत के राष्ट्रपति को पत्र लिख करके ये कहा है कि हम अनुरोध करते हैं कि आप अधिकारियों को उचित कदम उठाने का निर्देश दें ताकि हमें न्याय मिल सके, नहीं तो हम अपने जीवन समाप्त कर लेंगे, हम खुद को ख़त्म कर लेंगे। इससे पहले दिशा की मां बासंती सालियान ने एक अपील करते हुए सभी पॉलिटिशियन से कहा था कि वे उनकी बेटी की मौत से जुड़ी परिस्थितियों पर सवाल उठाकर उनके नाम को बदनाम न करें। नाम और बदनाम ये बहुत बड़ा बात है। एक तरफ न्याय की बात हो रही है, वहीं दूसरी तरफ बदनामी की भी बात हो रही है। जबकि दिशा की मां ने भावुक अपील किया था और कहा था कि मैंने अपनी बेटी खोई है, ये लोग हमें बदनाम कर रहे हैं, ये लोग अपनी राजनीति में मेरी बेटी का नाम घसीट रहे हैं, ये रुकना चाहिए, हमें शांतिपूर्वक जीने दें। और एक रिपोर्ट के मुताबिक सुशांत सिंह के अलावा दिशा, भारती सिंह, रिया चक्रवर्ती और वरुण शर्मा का भी काम देखती थी। और पिछले साल मुंबई पुलिस ने दिशा का केस बंद कर दिया था, यहाँ तक कह दिया था कि दिशा से संबंधित जो भी फाइल है वो डिलीट हो चुका है।
मामले में काफ़ी ज़्यादा रहस्य है, काफ़ी ज़्यादा पेचीदगियाँ है, लेकिन हमें अभी ये देखना पड़ेगा कि आखिर इस मामले में होता क्या है, क्योंकि राजनीति इसमें एक अलग माहौल पे चल रहा है। एक तरफ केंद्रीय मंत्री का ये कहना है कि उनके पास सारे प्रूफ हैं, वो सब कुछ कर सकते हैं इस मामले में। वहीं दूसरी तरफ कहना यह है कि दिशा के माता-पिता का कि हमारी लड़की को अब जो अब नहीं है दुनिया में, उसे मरने के बाद भी बदनाम किया जा रहा है। तो चलिए बने रहिए चैनल पे और आगे जो भी अपडेट आएगा मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जय हिंद, जय भारत।